LibreOffice Calc में images यानि तसावीर दरज करने पर spoken tutorial में आपका इस्तक्बाल है. इस tutorial में हम सीखेंगे, document में एक image file दरज करना, मिसाल के तौर पर JPEG, PNG या BMP. यहां हम Ubuntu Linux version 10.04 और LibreOffice Suite version 3.3.4 इस्तमाल कर रहे हैं. Spread Sheet में images को ऐसे शामिल कर सकते हैं. Image file बराहे रास्त दाखिल करके, Graphics program से, Clipboard की मदद से, या Gallery से, हम इन सब की तफसील में बात करेंगे. अपनी Personal Finance Tracker.ODS Spread Sheet खोलते हैं. सबसे पहले Sheet 2 मुन्तखब करें. हम इन Sheets में images को दाखिल करेंगे. ये एक अच्छी आदत है कि पहले Cell मुन्तखब करें और फिर images को दरज करें. अगर आपके computer में image file पहले से ही मौझूद है, आप इसे सबसे पहले Insert पर क्लिक करके और फिर Picture और From File से मुन्तखब करके दरज कर सकते हैं. अब इस image file को तलाश करें, जो आप दरज करना चाहते हैं. मैंने पहले ही Desktop पर images नामी folder में कुछ images को जमा किया है, लहादा मैं image 1 चुनूंगा. हमें Location Field में image का नाम नजर आएगा. Open के बटन पर क्लिक करें. Note करें कि image स्प्रेडशीट में जाहिर होती है. चलिए Link करके एक image जोड़ते हैं. पहले एक नई cell मुन्तखब करें. अब Insert और Picture पर क्लिक करें. और From File का इंतखाव करें. दूसरी image मुन्तखब करें. अब Image 2 पर क्लिक करें. इमेज अपने डॉकुमेंट पर लिंक करने के लिए Link Option चेक करें और Open पर क्लिक करें. जाहिर होने वाले डायलॉग बॉक्स में Keep Link के बटन पर क्लिक करें. इमेज अब फाइल में लिंक हो गई है. जब हम एक फाइल को लिंक करते हैं, सबसे पहले ये सिप्रेड शीट का साइज कम करती है, जब ये सेव होती है. चुँकि हमारे सिप्रेड शीट में इमेज नहीं है, दूसरा ये सारिफ को दोनु फाइल्स में अलग से तबदीली करने के काबिल बनाता है. इमेज फाइल में की गई कोई भी तबदीली सिप्रेड शीट में लिंक्ड इमेज पर जाहिर होगी. इमेज टू का रंग बदलते हैं, जो कि ग्रेज स्केल के लिए फाइल से लिंक्ड है. मैं इस इमेज को तबदील करने के लिए इमेज एडिटर गिंप का इस्तमाल कर रहा हूँ. आप अपनी मैशीन पर नसब कोई भी एडिटर इस्तमाल कर सकते हैं. सबसे पहले personalfinance tracker.ods save करें और बंद करें. फिर इमेज इस फोल्डर में जाएं. इमेज टू मुन्तखब करें. अब दाया क्लिक करें और ओपन विद गिंप मुन्तखब करें. इमेज टू गिंप में खुलती है. अब इमेज कलर से ग्रे स्केल में तबदील करें. अब इमेज सेव करें और बंद कर दें. personalfinance tracker.ods खोलें. इमेज टू अब ग्रे स्केल में जाहिर होती है. ताहम फाइल निंक करने का एक बहुत बड़ा नुकसान है कि जब भी आप इस सिप्रेड़ शीट को दूसरे computer या सारिट को भेजते हैं, आपको दोनु भेजने पड़ेंगे. सिप्रेड़ शीट और साथ साथ इमेज फाइल. जिसका मतलब है कि आपको हमेशा उस मुकाम का पता रखना होगा जहां आप दोनु फाइल्स जमा कर रहे हैं. इमेज सिप्रेड़ शीट के दाएं तरफ खिसकाते हैं. सिप्रेड़ शीट में इमेज दरज करने का एक और तरीका है. पोल्डर से ड्राइग करके जहां आपने इमेज जमा की है और इसे अपनी सिप्रेड़ शीट में छोड़ दे. आईए इमेज ड्राइग और ड्रॉप करें. अब image फाइल को अपने सिप्रेड शीट में बराहे रास्त ड्राइग और ड्रॉप करें जहां आप रखना चाहते हैं आप देखेंगे कि image आपके डॉकुमेंट में दाखिल हो गई है Ctrl और Z दबा कर इस तबदीली को अंडू करें अब image ड्राइग और ड्रॉप तरीके से लिंक करें ये भी बहुत आसान है सिर्फ Ctrl और Shift कीज को दबा कर पकड़े रहें जब सिप्रेड शीट में image ड्राइग कर रहे हैं image फाइल अब डॉकुमेंट से लिंक हो गई है इस calc फाइल को Ctrl और S कीज एक साथ दबा कर सेव करें अब इस फाइल को बंद करें अब फोल्डर पर जाएं जहां image मौजूद है image3.jpg जिसे हमने फाइल में दर्ज किया है को image4.jpg नाम दें अब personalfinance tracker.ods file दुबारा खोलें आप देखते हैं कि linked image अब जाहिर नहीं है linked path error दिखाता है इस link को delete करें इस tutorial को रोक दें और ये मश्क करें calc sheet में link के तौर पर एक image दर्ज करें इसे save और बंद करें अब फोल्डर में जाएं जहां image रखी है और image को delete करें खोलें और देखें कि अगर image अब भी calc file में जाहिर है अब image वापस image फोल्डर में paste करें चेक करें अगर image calc file में जाहिर है स्टेंडर्ड टूल बार के बिलकुल नीचे एक नए टूल बार पर तवज्जा दें ये picture टूल बार है picture टूल बार के सबसे उपर बाएं तरफ filter बटन image की दिखावट तबदील करने के कई options पर आहम करता है ग्राफिक्स मोड बटन में image, grayscale, black and white या watermark में तबदील करने के options होते है picture टूल बार में और दूसरे options हैं जिनने हम बाद में देखेंगे आगे हम सीखेंगे कि एक clipboard से image कैसे दर्ज करें clipboard में जमा images को आप एक Libre Office सिप्रेडशीट से दूसरे में copy कर सकते है एक नई सिप्रेडशीट बनाएं और इसे abc.ods नाम दें ये हमारा target document है हमारे पास हमारी personalfinance tracker.ods फाइल में पहले से ही एक image है ये हमारा source document है अब source file से image का इंतखाब करें जिसे copy करना है image copy करने के लिए control और c keys एक साथ दबाएं image अब clipboard पर save हो गई है अब target document पर जाएं जो के abc.ods है मुकाम मुन्तखब करें जहां आप अपने save की हुई image abc.ods में रखना चाहते हैं अब document में image दर्ज करने के लिए control और v keys एक साथ दबाएं हम देखते हैं कि image हमारी target file में दाखिल हो गई है अब हम सीखेंगे कि calc gallery से images को बराहरास्त कैसे दर्ज करें gallery में images और साथ ही आवाजें होती हैं जिन्हें अपने separate sheet में दर्ज कर सकते हैं देखते हैं ये किस तरह standard tool बार में gallery आइकन पर क्लिक करें मुदबादिल तोर पर menu बार में tools option पर क्लिक करें और फिर इसे खोलने के लिए gallery पर क्लिक करें अब gallery जो images बेश करता है इन में जाएं और इस image पर क्लिक करें जिसे आप अपने document में दर्ज करना चाहते हैं gallery से image ड्रैग और ड्रॉप करें और separate sheet में शामिल करें जहां आप दर्ज करना चाहते हैं आप देखते हैं कि image हमारी personalfinance tracker.ods file में दर्ज हो गई है इसके साथ ही हम LibreOffice Calc पर spoken tutorial के इस्तिताम पर आ चुके हैं मुक्तसर में हमने सीखा कि किस तरह कई तरीकों से एक image file separate sheet में दर्ज करें जैसे एक file से, clipboard से या gallery से दर्ज जे लिंक पर दस्तियाव वीडियो देखें ये spoken tutorial project का खुलासा करता है अगर आपके पास अच्छी bandwidth नहीं है तो आप इसे download करके देख सकते हैं spoken tutorial project team spoken tutorials का इस्तिमाल करके workshops भी चलाती है और online test pass करने वालों को सनद भी देते हैं मजीद मालूमात के लिए contact at spoken-tutorial.org पर लिखें spoken tutorial project talked at teacher project का हिस्सा है जिसे हुकुमत हिंद के MHRD वजारत के कौमी खौंदगी मिशन ने ICT के जरिये हिमायत की है इस मिशन पर मजीद मालूमात दर्जेल लिंक पर तस्तियाब है spoken-tutorial.org slash nmeict-intro इस टिटोरियल का तरजमा और सदाबंदी मैंने यानि वजाहत अहमद ने की है हमारे साथ शरीक होने के लिए बहुत शुक्रिया हमारे साथ बहुत शुक्रिया